इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं निफ्टी के उन इंपॉर्टेंट लेवल्स की जिनके ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन पे हम सोमवार के दिन निफ्टी में ट्रेड ले सकते हैं। तो देखो, उससे पहले हम बात कर लेते हैं कि आज मैंने क्या किया। आज मैंने निफ्टी में एक छोटा सा ट्रेड लिया था जिसके हमने कल बात की थी कि यदि निफ्टी 21,720 के लेवल को ब्रेक करेगा तो हम यहाँ पे एक पुट बाइंग का ट्रेड ले सकते हैं। वही ट्रेड मैंने लिया था जिसमें मेरे को 40 पॉइंट का पहले तो प्रॉफिट हुआ था, उसके बाद मैंने पोजीशन 10 पॉइंट के लॉस पे स्क्वायर ऑफ कर दी थी। और यहाँ बहुत छोटा लॉस हुआ था क्योंकि मैंने मेरी सिर्फ और सिर्फ 10% क्वांटिटी यूज की थी। कल मैंने मेरी वीडियो में साफ-साफ बोला था कि हमें आज के दिन सिर्फ और सिर्फ हमारी मैक्सिमम 50% क्वांटिटी ही यूज लेनी है, इससे ज्यादा क्वांटिटी यूज ही नहीं लेनी है। और दूसरी चीज मैंने ये बोली थी कि आज के दिन हमारे मार्केट में वॉल्यूम कम रहने वाला है, जिससे जो भी ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन होंगे ना उनके फेलियर होने के चांसेस होंगे कि मार्केट ब्रेकआउट दिया, ब्रेकडाउन दिया, उसके बाद मार्केट कंसोलिडेशन करने लग जाएगा, या फिर मार्केट ब्रेकआउट देगा उसके बाद मार्केट कंसोलिडेशन करने लग जाएगा। इन सारी चीजों के चलते मैंने यहाँ पे सिर्फ अपनी 10% क्वांटिटी को यूज किया और बहुत मामूली सा 10 पॉइंट का मेरा यहाँ पे लॉस हुआ। अभी हम बात करते हैं हमारी सोमवार के लिए, जो हमारा 2024 का पहला trading डे होने वाला है। देखो, पहली चीज तो मैं आपको ये बता दूं, देखो जो जिन्होंने भी ना आज ना अपनी ना 50% से ज्यादा पोजीशन साइजिंग से ट्रेड लिया ना, एक तो वो लोग कमेंट करना जिससे मेरे को पता चले कि हाँ भाई जो भी लोग मेरी वीडियोस देख रहे हैं उनकी साइकोलॉजी, उनकी trading साइकोलॉजी अभी किस लेवल पे, क्योंकि मैं इन फ्यूचर जो भी साइकोलॉजी से रिलेटेड वीडियो बनाने के बारे में सोच रहा हूँ ना, उनका लेवल मैं एक डिसाइड कर सकूं कि हाँ मेरे को इस लेवल से मेरी साइकोलॉजी की वीडियो निकालनी है। क्योंकि देखो 2024 का पहला दिन 1 जनवरी को जब हम trading करने बैठेंगे ना, और उस दिन यदि आपने बड़ा लॉस ले लिया या फिर बड़ा प्रॉफिट ले लिया तो आप एक तरफ जाने वाले हो। बड़ा प्रॉफिट ले लिया तो आपको लगेगा ओ मैं बहुत बढ़िया ट्रेडर बन चुका हूं, और यदि आपने बड़ा लॉस ले लिया तो आपके माइंड में आ जाएगा भाई मेरे को ये जो भी लॉस हुआ है ना ये जल्दी से जल्दी रिकवर कर, रिकवर करना है। मैं नहीं चाहता कि 2024 में मैं एक लॉस मेकर ट्रेडर ही रहूं, मैं एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनना चाह रहा हूं। क्योंकि हर कोई जो भी ट्रेडर है ना, जो भी ट्रेडर trading कर रहा है वो लॉस मेकिंग ट्रेडर तो बनना रहना नहीं चाहता, वो प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनना चाह रहा है। तो आपके माइंड में कोई भी आ, ऐसी चीज ना है जिससे आप 1 जनवरी के दिन तो भाई आपने एक्साइटमेंट में तो कुछ कबाड़ा कर दिया, उसके बाद आप उसी कबाड़े की भरपाई करने के लिए पूरी 2024 का साल बर्बाद कर दो। तो आपको 2024 के 1 जनवरी के दिन आपको क्या करना है, आपको अपनी सिर्फ और सिर्फ 20% क्वांटिटी। देखो यदि आपको प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनना है तो आपको अपनी साइकोलॉजी के बारे में सोचना पड़ेगा। आपको रुपए कमाने से पहले आपको अपने लॉस के बारे में सोचना पड़ेगा कि हाँ भाई मेरा 10,000 रुपए का प्रॉफिट हो सकता है इस ट्रेड में, लेकिन यदि ये मैंने ट्रेड लिया तो यहाँ मेरा 15,000 रुपए का लॉस होने के चांसेस हैं, तो ये ट्रेड मैं नहीं लेने वाला किसी भी कंडीशन में। भले यहाँ पे चांसेस हैं कि मार्केट इस यहाँ पे मेरे को प्रॉफिट ही देगा, लेकिन यहाँ पे मेरा risk reward ratio R R R सही नहीं है तो मैं यहाँ पे ट्रेड नहीं लूँगा। देखो trading में साइकोलॉजी सबसे ऊपर आती है। ये चीज मैंने आपको एक जनवरी के लिए आपको बता दिया कि भाई यदि आपको एक जनवरी में पूरी 2024 के लिए प्लानिंग करनी है ना, पूरी 2024 में एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन के निकलना है ना, तो आपको एक जनवरी के दिन तो सिर्फ और सिर्फ अपनी बीस परसेंट, बीस परसेंट ही क्वांटिटी यूज लेनी है। इसके बाद हम हमारे लेवल्स की बात कर लेते हैं कि हमें हमारे किन किन लेवल्स के ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन पे सोमवार के दिन, मतलब एक जनवरी 2024 के दिन ट्रेड लेना है। फर्स्ट ऑफ ऑल क्वांटिटी हम हमारी 20% ही लेके चलने वाले हैं। और जो देखो ये जो हमारी ट्रेंड लाइन है, इस ट्रेंड लाइन का अभी हमारे लिए पास कोई भी मतलब नहीं है, क्योंकि मार्केट ने इक्कीस सात सौ बीस के लेवल को ऑलरेडी ब्रेक कर दिया है। तो यहाँ पे हमारा एक नया लेवल निकल के मार्केट में आ रहा है, तो इस ट्रेंड लाइन को तो हम यहाँ से हटा देते हैं। उसके अलावा जो हमने हमारा इक्कीस सात सौ बीस का लेवल जो कल डिसाइड किया था, उस भी लेवल को हमें यहाँ से हटाना पड़ेगा। इस ट्रेंड लाइन को हटा दिया, उस लेवल को हटा दिया। इसके बाद जो हमारे पास लेवल्स निकल के आ रहे हैं, वो सबसे इंपॉर्टेंट लेवल जो हमारे पास सोमवार के दिन निकल के आ रहा है वो है ये। इसको हम दूसरे कलर में कर देते हैं जिससे आपको सही ढंग से दिखेगा, और इसको भी, क्योंकि यही दो लेवल हैं जो हमारे लिए सोमवार के दिन इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। देखो यदि मार्केट फ्लैट ओपन होता है या फिर गैप डाउन ओपन होता है, और उस कंडीशन में यदि मार्केट 21,760 के लेवल को ब्रेक करेगा, तो मैं यहाँ पे एक कॉल बाइंग का ट्रेड लेने वाला हूँ। कॉल बाइंग का ट्रेड लूँगा, जिसका मेरा पहला टारगेट होगा, जिसका जो मेरा टी वन रहने वाला है, जिसका मेरा एक सेकेंड, जिसका मेरा टी वन रहने वाला है वो रहेगा 21,805, टी टू रहेगा मेरा 21,845। इन दो टारगेट के लिए मैं यदि मार्केट फ्लैट ओपन होता है या फिर गैप डाउन ओपन होता है, उसके बाद 21,760 के लेवल को ब्रेक करेगा, तो मैं यहाँ पे एक कॉल बाइंग का ट्रेड लेने वाला हूँ, जिसका मेरा पहला टारगेट रहेगा 21,805 और दूसरा टारगेट रहेगा 21,845 का। इसके बाद हम बात करते हैं यदि मार्केट पुट बाइंग की साइड की, यदि मार्केट पुट बाइंग में यदि हमें ट्रेड लेना है तो वो किस लेवल के ब्रेकडाउन पे और ब्रेकआउट पे ट्रेड लेना है। देखो सबसे बढ़िया जो मेरे को अभी मार्केट में लग रहा है ना, वो पुट बाइंग का ही ट्रेड लग रहा है। ये मैंने आपको कल भी बताया था और आज फिर से मैं बोल रहा हूँ, यदि मार्केट फ्लैट ओपन हो या फिर गैप अप ओपन हो, इन दोनों कंडीशंस में यदि मार्केट ओपन होता है और उसके बाद या फिर गैप डाउन की कंडीशन में यदि मार्केट यहाँ पे कंसोलिडेशन करे, कंसोलिडेशन के बाद यदि मार्केट 21,675 के लेवल को ब्रेक करे, 21,675 इस लेवल के आगे स्टार लगा लेना भाई, जितने स्टार लगा सको लगा लेना, क्योंकि इस लेवल को मार्केट ने ब्रेक किया तो हमें यहाँ पे बड़ी सेलिंग देखने को मिल सकती है, जिसका हमारा टारगेट बन रहेगा 21,600, टी टू रहने वाला है फाइव फिफ्टी और टी थ्री रहने वाला है हमारा ट्वेंटी वन फाइव हंड्रेड। इन तीन टारगेट के लिए हम यहाँ पे पुट बाइंग का ट्रेड ले सकते हैं। किसका? पुट बाइंग का ट्रेड ले सकते हैं यदि मार्केट फ्लैट ओपन हो, गैप अप ओपन हो या फिर गैप डाउन ओपन होने के बाद कंसोलिडेशन के बाद इस लेवल का ब्रेकडाउन करेगा, twenty one six seventy five के लेवल का ब्रेकडाउन करेगा, तो हम यहाँ पे पुट बाइंग का ट्रेड ले सकते हैं। इसके बाद हम हमारी अगली कंडीशन समझ लेते हैं। यदि मार्केट एक बड़ा गैप अप ओपन हो जाता है, एक बड़ा गैप डाउन ओपन हो जाता है, तो उस कंडीशन में हमें क्या करना है, उन कंडीशंस की भी हम यहाँ पे बात कर लेते हैं। उससे पहले हम मैं इन सारी चीजों को हटा देता। देखो आपको जरूर कमेंट करना है, आ, जरूर कि आपने कितनी पोजीशन साइजिंग के साथ आज ट्रेड लिया था, क्योंकि जब तक मेरे को पता ही नहीं चलेगा ना कि साइकोलॉजी अभी किस लेवल पे है, उस तब तक मैं यार वीडियो बना नहीं सकता, या फिर मेरे को बिल्कुल जीरो लेवल से ही शुरू करना पड़ेगा। तो जिन लेवल, जिन भी बंदों की साइकोलॉजी थोड़ी बहुत अच्छी है ना, तो उन, उनको उन वीडियो में देखने में मजा ही नहीं आएगा कि भाई उनको लगेगा कि भाई ये तो वही घिसी पिटी चीजें हैं जो कि हर एक यूट्यूबर बोलता है या फिर हर कोई टीचर जितने भी बताते हैं ना यूट्यूब में, आप जो भी आपको सिखाते हैं वो सारे बोलते हैं। मैं चाहता हूं कि इस चैनल पे यदि आप कुछ वीडियो देख रहे हो तो यहाँ से आप कुछ नया प्राप्त हो, ऐसा ही नहीं कि भाई जो भी हर कोई रिपीट कर रहा है वही प्राप्त हो, कुछ नया, कुछ यूनिक, ठीक है। तो अभी हम बात कर लेते हैं यदि मार्केट गैप अप ओपन हो जाता है, एक बड़ा गैप अप, तो इस कंडीशन में हमें क्या करना है। इस कंडीशन में हमें सिर्फ और सिर्फ एक काम करना है, या तो आपको कोई भी ट्रेड ही नहीं लेना। मार्केट गैप अप ओपन हुआ फर्स्ट मॉर्निंग में आपको ट्रेड ही नहीं लेना, आपको सीधे सेकंड हाफ में आना है। और सेकंड हाफ में आपको क्या देखना है, यदि मार्केट गैप अप ओपन होने के बाद ट्वेंटी वन सेवन सिक्सटी के लेवल को ब्रेकडाउन देता है तो हम यहाँ पे एक छोटा सा पुट बाइंग का ट्रेड ले सकते हैं। यदि मार्केट गैप डाउन ओपन होने के बाद, सॉरी गैप अप ओपन होने के बाद कंसोलिडेशन करता है और सेकंड हाफ में ट्वेंटी वन सेवन सिक्सटी के लेवल को ब्रेक करेगा तो हम यहाँ पे पुट बाइंग का ट्रेड लेंगे। और वहीं हमारी एक और कंडीशन बन के आती है, यदि मार्केट बड़ा गैप डाउन ओपन होता है तो हम क्या करें। तो भाई यहाँ पे मेरे को जो कंडीशन अभी मार्केट में दिखाई दे रही है कि मार्केट को एक समय नीचे नहीं लाया जाएगा, मार्केट को क्या किया जाएगा, ये मार्केट गैप डाउन ओपन हुआ, उसके बाद मार्केट फिर से अपनी लास्ट डे क्लोजिंग को टेस्ट करने जाएगा और उसके बाद जैसे ही मार्केट अपना डे लो को ब्रेक करेगा ना, हम यहाँ पे पुट बाइंग करने वाले हैं, ठीक है। मार्केट को day high gap down open होने दो, उसके बाद मार्केट को जो लास्ट डे क्लोजिंग है सात सौ बीस, सात सौ तीस इस लेवल पे आने दो, उसके बाद जैसे ही मार्केट ने इंट्राडे लो जो भी बनाया और उस लो के जैसे ही मार्केट ब्रेक करेगा, हम यहाँ पे पुट बाइंग का ट्रेड लेने वाले हैं। बस यही, यही लेवल थे, यही कंडीशंस मेरे को मार्केट में दिख रही है सोमवार के दिन ट्रेड लेने की। लेकिन जो सबसे बढ़िया जो चीज है यहाँ पे जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो है हमारी 20% पोजीशन साइजिंग की। सोमवार के दिन 2024 के पहले दिन 1 जनवरी को हमें सिर्फ हमारी 20% पोजीशन साइजिंग के साथ ही ट्रेड लेना है, ठीक है। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही, कमेंट जरूर करना।